ओम नमो भगवते वासुदेवाय। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल भक्ति ज्ञान में। दोस्तों आइए सुनते हैं अग्नि पुराण की कथा, जिसमें हम अग्नि पुराण के चौसठवें अध्याय की कथा सुनेंगे, जिसमें हम वर्णन करेंगे कुआ, बावली और पोखरे आदि की प्रतिष्ठा की विधि। श्री भगवान कहते हैं, ब्राह्मण, अब मैं कूप, वापी और तड़ाग की प्रतिष्ठा की विधि का वर्णन करता हूँ, उसे सुनो। भगवान श्री हरि की ही जल रूप से देव श्रेष्ठ सोम और वरुण हुए हैं। संपूर्ण विश्व अग्नि सोम में है। जल रूप नारायण उसके कारण है। मनुष्य वरुण की स्वर्ण सौम्य या रत्नमयी प्रतिमा का निर्माण करावे। वरुण देव द्विभुज हंसा ऋण और नदी एवं नालों से युक्त है। उनके दक्षिण हस्त में अभय मुद्रा और वाम हस्त में नागपाश सुशोभित होता है। यज्ञ मंडप के मध्य भाग में कुंड से सुशोभित वेदी का होनी चाहिए तथा उसके तोरण पूर्व द्वार पर कमंडलु सहित वरुण कलश की स्थापना करनी चाहिए। इसी तरह भद्रक दक्षिण द्वार, अर्धचंद्र पश्चिम द्वार तथा स्वास्तिक उत्तर द्वार पर भी वरुण कलशों की स्थापना आवश्यक है। कुंड में अग्नि का आधान करके पूर्ण आहुति प्रदान करें। ये ते शतम वरुण आदि मंत्र से स्नान पीठ पर वरुण की स्थापना करें। तत्पश्चात आचार्य मूल मंत्र का उच्चारण करके वरुण देवता की प्रतिमा को वहीं पधराकर उसमें घृत का अभंग करें। फिर शम नो देवी इत्यादि मंत्र से उसका प्रक्षालन करके शुद्ध बाल सर्वशुद्ध बालों आदि से पवित्र द्वार जल द्वारा उसे स्नान करावें। तदंतर स्नान पीठ की पूर्व आदि दिशाओं में आठ कलशों का अधिवासन स्थापन करें। इनमें से पूर्ववर्ती कलश में समुद्र के जल, आग्नेय कोणवर्ती कुंभ में गंगा जल, दक्षिण के कलश में वर्षा के जल, नैऋत्य कोण वाले कुंभ में झरने के जल, पश्चिम वाले कलश में नदी के जल, वायव्य कोण में नद के जल, उत्तर कुंभ में औद्वज सोते के जल एवं ईशानवती कलश में तीर्थ के जल को भरे। उपर्युक्त विधि विविध जल न मिलने पर सब कलशों में नदी के ही जल को डालें। उक्त सभी कलशों को यासा राजा आदि मंत्र से अभिमंत्रित करें। विद्वान पुरोहित वरुण देवता का सुमित्रिया आदि मंत्र से मार्जन और निमर्छन करें। चित्रम देवाना तथा तक्षु रुदेवहित इन मंत्रों से मधुर त्रय शहद घी और चीनी द्वारा वरुण देव के नेत्रों का उन्मीलन करें। फिर वरुण की उस सुवर्णमयी प्रतिमा को ज्योति का पूजन करे एवं आचार्य को गोदान दें। तत्पश्चात समुद्र ज्येष्ठा आदि मंत्र के द्वारा वरुण देवता का पूर्व कलश के जल से अभिषेक करें। समुद्रम गच्छ इत्यादि मंत्र के द्वारा अग्नेय कोणवर्ती कलश के गंगा जल से सोमोधेनु इत्यादि मंत्र के द्वारा दक्षिण कलश के वर्षा जल से देवी रापो इत्यादि मंत्र के द्वारा निरति कोणवर्ती कलश के निर्जल जल से पंचनग आदि मंत्र के द्वारा पश्चिम कलश के नदी जल से उद्भी द्रव्य इत्यादि मंत्र के द्वारा उत्तरवर्ती कलश के उद्विज जल से और पाप मानी ऋचा के द्वारा ईशान कोण वाले कलश के तीर्थ जल से वरुण का अभिषेक करें। फिर यजमान मौन रहकर आपो ही मंत्र के द्वारा पंचगव्य से हिरण्यवर्णा से सूक्त के द्वारा जल स्वर्ण जल से आपो आसमान मंत्र के द्वारा वर्षा जल से व्याहृतियों का उच्चारण करके कूप जल से तथा आपो देवी मंत्र के द्वारा तड़ाग जल एवं तोरणवर्ती वरुण कलश के जल से वरुण देव को स्नान करावें। झरने के पानी से भरे हुए इक्यासी कलशों द्वारा उसको स्नान करावें। फिर त्वम नो अग्नि वरुणस्य इत्यादि मंत्र से अर्घ प्रदान करें। व्याहृतियों का उच्चारण करके मधुपर्क बृहस्पति अति यदर्यो मंत्र से वस्त्र एवं में वरुण इस मंत्र से पवित्रक और प्रणव से उत्तरीय समर्पित करें। वरुण सूक्त से वरुण देवता को पुष्प, चवण, दर्पण, छत्र और पताका निवेदन करें। मूल मंत्र से उत्तिष्ठ ऐसा कहकर उत्थापन करें। उस रात्रि को अधिवासन करें। वरुणम व इस मंत्र से सन्निधिकरण करके वरुण सूक्त से उनका पूजन करें। फिर मूल मंत्र से सजीवीकरण करके चंदन आदि द्वारा पूजन करें। मंडल में पूर्ववत अर्चना कर लें। अग्निकुंड में समिधाओं का हवन करें। वैदिक मंत्रों से गंगा आदि चारों गौों का दोहन करें। तदनंतर संपूर्ण दिशाओं में यव निर्मित चरु की स्थापना करके होम करें। चरु को व्याति गायत्री या मूल मंत्र से अभिमंत्रित करके सूर्य प्रजापति देव अंतक निग्रह पृथ्वी देहद्रति स्वद्रति रति रमति उग्र भीम रौद्र विष्णु वरुण धाता रायस्पोष महेंद्र अग्नि यम नृति वरुण वायु कुबेर ईश अनंत ब्रह्मा राजा जलेश्वर वरुण इन नामों का चतुर्थ अंत रूप बोलकर अंत में स्वाहा लगाकर बलि समर्पित करें। इदम विष्णु तद विप्रासो इन मंत्रों से आहुति दें। सोमोधेनम मंत्र से छह आहुतियां देकर एमं में वरुण मंत्र से एक आहुति दें। आपो हिष्टा शुक्ल यजु यादि तीन ऋचाओं से तथा इमा रुद्र इत्यादि मंत्र से भी आहुतियां दें। फिर दसों दिशाओं में बलि समर्पित करें और गंध पुष्प आदि से पूजन करें। तत्पश्चात विद्वान पुरुष प्रतिमा को उठाकर मंडल में स्थापित करें तथा गंध पुष्प आदि एवं स्वर्ण पुष्प आदि के द्वारा क्रमशः उसका पूजन करें। तदंतर श्रेष्ठ आचार्य आठों दिशाओं में दो बिते प्रमाण के जलाशय और आठ बालुकामयी सुरम्य वेदियों का निर्माण करें। वरुणस्य इस मंत्र से घृत एवं यव निर्मित चरु की पृथक पृथक 108 आहुतियां देकर शांति जल ले आवे और उस जल से वरुण देव के सिर पर अभिषेक करके सजीवीकरण करे। वरुण देव अपनी धर्म पत्नी गौरी देवी के साथ विराजमान नदी नदों से घिरे हुए हैं। इस प्रकार उनका ध्यान करें। ओम वरुणाय नमः मंत्र से पूजन करके सन्निधिकरण करें। तत्पश्चात वरुण देव को उठाकर गजराज के पृष्ठ देश आदि सवारियों पर मंगल द्रव्यों सहित स्थापित करके नगर में भ्रमण करावे। इसके बाद उस वरुण मूर्ति को आपोहिष्ठा आदि मंत्र का उच्चारण करके त्रमधुयुक्त कलश जल में रखे और कलश सहित वरुण को जलाशय के मध्य भाग में सुरक्षित रूप से स्थापित कर दें। इसके बाद यजमान स्नान करा करके वरुण का ध्यान करे। फिर ब्रह्मांड संगिका सृष्टि को अग्नि बीज रम से दग्ध करके उसकी भस्म राशि को जल से प्लावित करने की भावना करें। समस्त लोक जल में हो गया है, ऐसी भावना करके उस जल में जलेश्वर वरुण का ध्यान करें। इस प्रकार जल के मध्य भाग में वरुण देवता का चिंतन करके वहाँ यूप की स्थापना करें। यूप चतुष्कोण, अष्टकोण या गोलाकार हो तो उत्तम माना गया है। उसकी लंबाई दस हाथ की होनी चाहिए। उसमें उपास्य देवता का परिचायक चिन्ह हो। उसका निर्माण किसी यज्ञ संबंधी वृक्ष के काष्ठ से हुआ हो। ऐसा ही यूप कूप के लिए उपयोगी होता है। उसके मूल भाग में हेममय फल का न्यास करें। बापी में पंद्रह हाथ का, पुष्करणी में बीस हाथ का और पोखरे में पच्चीस हाथ का यूपकाष्ठ जल के भीतर निवेशित करें। यज्ञ मंडप के प्रांगण में यूप ब्रह्म आदि मंत्र से यूप की स्थापना करके उसको वस्त्रों से आवेष्टित करें तथा यूप के ऊपर पताका लगावें। उसका गंध आदि से पूजन करके जगत के लिए शांति कर्म करें। आचार्य को भूमि, गौ, स्वर्ण तथा जल पात्र आदि दक्षिणा में दें। अन्य ब्राह्मणों को भी दक्षिणा दे और समागत जनों को भोजन करावे। ब्रह्मा से लेकर तृण पर्यंत जो भी जल पिपासु है वे इस तड़ाग में स्थित जल के द्वारा तृप्ति को प्राप्त हों। ऐसा कहकर जल का संसर्ग करे और जलाशय में पंचगव्य डाले। तंत्र आपोहिष्ठा इत्यादि तीन ऋचाओं से ब्राह्मण द्वारा संपादित शांति जल तथा पवित्र तीर्थ जल का निक्षेप करे एवं ब्राह्मणों को गौवंश का दान करें। सर्वसाधारण के लिए बेरोक टोक अन्न वितरण का प्रबंध करावें। जो मनुष्य एक लाख अश्वमेध यज्ञों का अनुष्ठान करता है तथा जो एक बार भी जलाशय की प्रतिष्ठा करता है उसका पुण्य उन यज्ञों की अपेक्षा हजारों गुना अधिक है। वह स्वर्गलोक को प्राप्त होकर विमान में प्रमुदित होता है और नरक को कभी नहीं प्राप्त होता है।
जलाशय में से गौ आदि पशु जल पीते हैं, इससे कर्ता पाप मुक्त हो जाता है। मनुष्य जलदान से संपूर्ण दानों का फल प्राप्त करके स्वर्ग लोक को जाता है। इति श्री अग्नि पुराण चौसठवां अध्याय संपूर्ण। बोलो अग्नि पुराण की जय, बोलो विष्णु भगवान की जय।